सीफूड बनाते वग इसपेशली ओस्टेल, स्क्वीड, स्कैलप्स, लॉप्स्टर, श्रिम्प आपने हमेशा नोटिस किया होगा कि ये हीट के कॉंटक्ट में आते ही बहुत ही जल्दी ब्राउन होना स्टार्ट होते है जिसको हम सभी मायड रियक्शन के नाम से जानते है जो बेसिकली नॉर्मल खाने में 140 डिग्री सिल्जियस पे स्टार्ट होती है बट यही रियक्शन कस्टेशियन और मॉलस्ट के साथ कूप करते वग बहुत ही जल्दी मतलब बहुत ही कम टेम्परेजर पे स्टार्ट होती है और मोस्ट बॉइलिंग पॉइंट से भी कम टेम्परेजर में इसका एक मेजर रिजन है क्यूंकि क्रस्टेशियन और मॉलस्ट के टीशू का सौल्ट बैलन्स करने के लिए उनमें high concentrated amino acid और simple sugar बहुत ही जादा amount में पाए जाते है और उसी के कारण जो browning की process है वो यहाँ पर बहुत ही कम temperature पे स्टार्ट होती है और उसी की वज़े से क्रस्टेशियन और मॉलस्ट कुकिंग के टाइम भी बहुत ही जल्दी brown होते है